वैधानिक चेतावनी, अगर आप मनुष्य के उस प्रजाति से वास्ता रखते हैं जिसे बस हर हाल में अपने देश और राज्य पे गर्व करना है तो कृपया इस वीडियो को आगे ना देखें। वो का है ना कि बस निराशा हाथ लगेगी। बाकी आपकी मर्जी, आपका फ़ोन।
प्रणाम, मैं हूं सुमित कुमार और आप देख रहे हैं Sach Bihar. आज हम कहाँ खड़े हैं ये बताएंगे नहीं, आपको गेस करना है। बस हिंट के तौर पे आपको आसपास के एरिया हम बोलेंगे आज़ाद दिखाए कि क्या है ये पेड़ पौधे। इसे देख के बस इतना मत समझना कि ये कोई जंगल है। ना ये जंगल है, ना कोई झाड़ है, ना कोई आम जगह है। ये ये बिल्कुल Patna में है। आप अगर गेस करने में सक्षम नहीं है तो चलिए बता ही देते हैं अब। यह है Moinul Haq स्टेडियम Patna. दूर वहाँ पे एक बोर्ड दिख रहा होगा आपको, अगर दिख रहा होगा तो कैमरे से, नहीं दिख रहा होगा तब भी कोई बात नहीं है। जब हमने देखा कि ये मोइन-उल-हक स्टेडियम का ये हाल है तो मुझे ना अपने आंखों पे मैं लिटरली बताता हूँ कि भरोसा नहीं हुआ। मैं और मेरे सहयोगी आज़ाद हैं यहाँ पे, हम लोग दोनों इस भरोसे करने में सक्षम ही नहीं थे कि मतलब सच में ये Moinul Haq स्टेडियम ही है और उसका हाल ये है क्या। फिर हम लोग देखा कि क्या यहाँ पे इंटरनेशनल मैच हुए हैं, क्योंकि भरोसा नहीं हो रहा था। पता तो था कि यहाँ पे कई टेस्ट मैच हुए हैं, उन्नीस सौ छियानवे में वर्ल्ड कप का भी एक मैच हुआ यहाँ पे हो रखा है, अंतिम बार यहाँ महिला इंटरनेशनल क्रिकेट भी हो रखा है। तो क्या सच में ये वही मैदान है क्या? फिर हम लोग जब इसका विकीपीडिया पढ़ा तो विकीपीडिया में आपको पढ़ के बिल्कुल सुनाता हूँ, आप भी सुनिए और साथ में देखते रहिए, देखते रहिए कि अब कमर भर यहाँ पे घास है अंदर। इस पे मतलब इससे अच्छा तो यार मैं एक शब्द में कहूँ तो सुगर सुअर जो होता है ना उसका बखोर होता है, इससे बढ़िया। इससे बढ़िया तो इसका बाहर का एरिया है जहाँ पे स्टूडेंट हैं या क्रिकेट एकेडमी चल रहा है, यहाँ पे कई तैयारियाँ चलती है तो उसके प्रैक्टिस करते हैं लोग, अपने से ठीक रखते हैं। क्या मैनेजमेंट कर रही है BCA, Bihar Cricket Association है जो, और फिर जो इसके जिम्मे है। तो हम आपको सुनाते हैं विकीपीडिया इसका पढ़ के लिखा क्या है। Moinul Haq stadium Patna Bihar Bharat में स्थित है। बहुउद्देशीय स्टेडियम ने उन्नीस सौ छियानवे क्रिकेट विश्व कप में से एक सहित तीन एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैचों की मेजबानी की है। स्टेडियम की क्षमता पच्चीस हज़ार लोगों की है। पच्चीस हज़ार लोगों की स्टेडियम है ये। इसका उपयोग क्रिकेट और क्रिकेट और एसोसिएशन फुटबॉल के लिए किया जाता है। यह बिहार रणजी टीम का घरेलू मैदान है। सरकार ने स्टेडियम के विकास क्षमता को बढ़ाकर बयालीस हज़ार पाँच सौ करने की प्रस्ताव किया है। इसका रख रख रखाव ध्यान दीजिएगा, पॉइंट टू बी नोटेड, रख रखाव Bihar Cricket Association द्वारा किया जाता है। बिहार रणजी टीम में टीम ने वर्तमान में इस मैदान पर कई रणजी मैच खेले थे। बताइए कितनी बेशर्मी की बात है पूरे क्रिकेट एसोसिएशन के लिए, क्रिकेट के बारे में अच्छी सोच रखने के लिए, खेलों के लेके अभी ओलंपिक चल रहा है, ओलंपिक में भारत आज तक का सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करके साथ लाया। खैर ओलंपिक में क्रिकेट की बात नहीं होती, ओलंपिक में क्रिकेट नहीं होता, हालांकि बात चल रही है, लेकिन जो क्रिकेट की बात अगर बिहार में होती है तो उनके लिए कितना निराशा वाली बात है कि उनका कभी सपना रहेगा, कोई देखेगा कि हम Patna जाएंगे, इंटरनेशनल मैच होगा अपने स्टेट में, और स्टेट के स्टेडियम का हाल देखिए। मतलब क्या उम्मीद की जाए यार, खेल को लेके क्या उम्मीद की जाए बिहार में। ओलंपिक खेलों की इतनी बात हो रही है, क्या सपोर्ट करेगी बिहार? मतलब जिस बिहार में पहले हुआ है, पहले मैच हो रखा है, जिस बिहार में अच्छे क्रिकेट खेले हैं, अभी ईशान किशन जिन्होंने इतना अच्छा प्रदर्शन किया है, उनकी इतनी तारीफ हुई, कम से कम इस लहजे से भी कुछ काम तो होता है यहाँ पे। क्या होता, क्या उम्मीद रखेगा एक क्रिकेट। देख रहे हैं ये विजिटर गैलरी है जी, यहाँ से बैठ के देखते हैं लोग। मैं कहूँगा आज़ाद दिखाएं, ये बैठने वाला है, पच्चीस हज़ार क्षमता है इसका। और ये हाल देखिए आप, अगर दूर आज़ाद वहाँ पे नज़र दिखाओ, वहाँ पे अगर दूर देखिएगा तो कुछ साफ सुथरा दिख रहा है, क्योंकि वो जो मेन फ्रंट है ना, वहाँ से वो जो खुलता है तो कुछ दो लोग वहाँ पे बैठे नज़र आएंगे और उस तरह से साफ है। नहीं तो ये बिल्कुल अगर नज़दीक का स्थिति दिखा जाए, और ये सीढ़ियाँ हैं, सीढ़ियाँ नीचे तक तो आप जा भी नहीं सकते, मतलब ये हाल है। और जो तार के वायर लगे हैं और इसके अंदर क्या है हाल, मतलब शर्म आता है। मतलब बिहारी होने के नाते भी जब मैंने ये देखा और वीडियो के माध्यम से जब ये आप देखेंगे फेसबुक से, हमारे यूट्यूब चैनल से, जैसे भी, तो आपको भी निराशा होगी और होनी चाहिए, क्यों ना हो। खेलों को लेकर हम इतनी बात करते हैं, क्या मुख्यमंत्री यहाँ के या क्रिकेट एसोसिएशन क्या करती है? सिर्फ शुक्रिया, धन्यवाद, यही सब चीज़ करने में लगे हैं। क्रिकेटर अच्छा खेल लेगा तो उसके नाम पे क्रेडिट लेने में लगे हैं, लेकिन खेलों को लेकर किया क्या है? रणजी की लेकर बात हुई, अभी रणजी खेलने को लेकर बिहार में इतनी बात हुई, और इसका कितनी बेशर्मी वाली बात है कि इसका क्षमता बढ़ाने की बात होती है, लेकिन यहाँ पे कुछ नहीं होता। और हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया अभी तक इसको दिखाने की फुर्सत नहीं है कि दिखाएं कि एटलीस्ट मोइन-उल-हक स्टेडियम का क्या हाल है। हम आएंगे नज़दीक आएंगे, देखना कितना बड़ा है ये, कितना दिन में, मतलब कितना दिनों से यहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ है। इस तरह से बंजर है। खेल को लेके कम से कम इंडिविजुअल लेवल पे कोई मेहनत करता, प्रैक्टिस करता, कोच नहीं मिलता उसे, मुझे पता है, लेकिन इंडिविजुअल लेवल पे कुछ करता तो उससे एक उम्मीद बनती ना, उम्मीद तो बनती ना। इस तरह से बंद करके और मतलब आदमी भर घास यहाँ पे करवा के क्या करना है इसका, क्या होगा इससे? यहाँ पे शायद से लाइट का स्टैंड नहीं लगता, ये क्या लाइट का स्टैंड लगता है क्या? लाइट का, ये मे बी लाइट होगा, पता नहीं, लाइट का स्टैंड होगा, लाइट का तो स्टैंड भी दिख नहीं, दिख ही नहीं रहा। और ये, और ये सीढ़ियाँ है जी, ये, ये दिखाओ आज़ाद जरा, ये सीढ़ियाँ, ये जो देख रहे हैं ना, ये सीढ़ियाँ है, यहाँ पे तो जाने में भी डर लग रहा है, पता कौन सा सांप हो यहाँ पे, कुछ भी हो। तो ये हाल है। अब आपको डिसाइड करनी है कि क्या करना है, इसको लेके कितनी बात करनी है, कितना लोगों तक ये पहुंचाना है और हम किस तरह से दबाव बना सकते हैं बिहार सरकार पे, केंद्र सरकार पे, जो खेलों को लेकर इतनी ढोल पीट रही है, क्योंकि सरकार उनकी भी है बिहार में, उनकी भी सरकार में पार्टनरशिप है, बल्कि जो सरकार में मुख्यमंत्री है उनके पार्टी से ज़्यादा सीट है उनका, वो बहुत कुछ कर सकते हैं खेलों को लेके। अनुराग ठाकुर है, खेल मंत्री हैं बिहार देश का, अभी बीसीसीआई के अध्यक्ष है, एक खिलाड़ी है। उन सबसे मेरा उम्मीद है कि वो कुछ देखेंगे इसको और आपसे उम्मीद है कि ये उन तक पहुंचाएंगे इस वीडियो को और इस पर कुछ होगा। कम से कम अभी जिस परिवेश में हम खेलों को लेकर बात कर रहे हैं, कम से कम कुछ होना चाहिए। वीडियो को अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, क्योंकि हम खेलों को लेके और, और बिहार के मुद्दों को लेके इसी एकदम तटस्थता के साथ दिखाते रहेंगे, चाहे जो भी हो। देखते रहिए सच बिहार। नमस्कार।